बच्चों, मैं आप लोगों से जो डिस्कस कर रहा हूँ ये इलस्ट्रेशन नंबर 24 है। बुक का नाम है Ts grewal, चैप्टर का नाम है एडमिशन ऑफ अ पार्टनर। तो इलस्ट्रेशन नंबर 24 कुछ इस तरह से है कि आपको दो partners दे रखे हैं जिनका नाम Ravi और Kavi है। शैल आया एज अ न्यू पार्टनर और जो उसके आने पर आपको ये फॉलोइंग Journal entries दे रखी हैं। पहली एंट्री तो शैल के कैपिटल और premium लाने की एंट्री है और दूसरी एंट्री premium के डिस्ट्रीब्यूशन की है जिसमें premium के साथ साथ Kavi को भी डेबिट किया गया है। शैल जो है वो 50,000 goodwill लेकर आया है अपने 1/4 शेयर के लिए। और अगली एंट्री में हम Kavi को डेबिट कर रहे हैं, इसका मतलब Kavi भी गेन कर रहा है due to admission of Shail. तो क्वेश्चन में आपसे तीन चार चीज़ें पूछी गई हैं। पहला तो यही पूछा गया है पूरे फर्म की goodwill कितनी है, दूसरा ये पूछा गया है कि Kavi का गेन कितना है, तीसरा ये पूछा गया है कि Ravi का Sacrifice कितना है और चौथा ये पूछा गया है कि फर्म का न्यू रेशियो क्या है। ठीक है बच्चों, तो बच्चों ये बोर्ड के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है क्योंकि ट्विस्टेड सी चीज़ दे रखी है, रूटीन सी चीज़ नहीं है। इसमें आपको उल्टा काम करना है। वो कैसे? आमतौर पे आपको ओल्ड रेशियो दे रखा होता है, Sacrifice या सेक्रीफाइसिंग रेशियो दे रखा होता है या न्यू रेशियो दे रखा होता है, आपको Journal entries पास करनी होती है। मगर यहाँ तो Journal entries ऑलरेडी पास की हुई हैं और आपसे रिवर्स चीज़ें पूछी जा रही हैं कि कौन गेन कर रहा है, कौन Sacrifice कर रहा है, फर्म की goodwill कितनी है और फर्म का नया रेशियो क्या है। इतनी ही हेल्प से आपको ये सब चीज़ें पता करनी है। ठीक है बच्चों, डिस्कस करेंगे अगले वीडियो में इसको। तो बच्चों अब मैं आप, आप लोगों से जो डिस्कस कर रहा हूँ वो है इलस्ट्रेशन नंबर 24 का सॉल्यूशन। तो जैसे मैंने कहा था आपको कि क्वेश्चन में पहले पार्ट में तो यही पूछा गया था कि पूरे फर्म की goodwill कितनी होगी। तो आपको शैल की goodwill पता है ना, शैल का goodwill 50,000 है और आपको शैल का हिस्सा ही पता है कितना है। तो अगर पूरे फर्म की goodwill निकालनी है तो नए पार्टनर की goodwill को उसी के शेयर के रेसिप्रोकल से मल्टीप्लाई कर दो तो पूरे फर्म की goodwill निकल के आ जाएगी 2 लाख। अगर आपको अब ये जानना है कि Kavi गेन कितना कर रहा है तो वो भी बड़ा आसान है, क्योंकि हर आदमी अपने गेन के बराबर goodwill ही कंपनसेट करा करता है। तो Kavi ने कंपनसेट किया था 20,000, पूरे फर्म की goodwill है 2 लाख, इसका मतलब Kavi का गेन हो गया 1/10। ऐसे ही हम Ravi का Sacrifice भी ढूंढ सकते हैं इसी लॉजिक के साथ कि हर पार्टनर को अपने Sacrifice के बराबर goodwill मिला करती है, तो उसको 70,000 रुपये goodwill के नाम के मिले हैं Ravi को और टोटल goodwill ऑफ the firm है बीस, दो लाख, तो इसका मतलब Ravi का Sacrifice आ गया सात बाई बीस। अब रही बात नया शेयर निकालने की, तो नया शेयर हमेशा जो है ओल्ड शेयर माइनस Sacrifice और ओल्ड शेयर प्लस गेन करके निकाला जाता है। तो Ravi का नया शेयर तो Sacrifice माइनस करके आया पाँच बाई बीस, Kavi का नया शेयर जो है गेन प्लस करके आया पाँच बाई दस, जिसको हमने दस बाई बीस लिख लिया। शैल का नया शेयर तो हमें पता ही है 1/4, जिसको हमने पाँच बाई बीस लिख लिया। तो नया रेशियो पाँच दस पाँच आ गया, जिसको हम वन टू वन भी कह सकते हैं बच्चों। तो इस तरह से क्वेश्चन का सॉल्यूशन आ गया बच्चों, and it's a very important illustration, very important question for board exam.